अस्सलाम वालेकुम। आज हमने बनाई है Jaipur Ki Famous PakodiKiSabji जो कि बहुत ही टेस्टी बनती है और इस पकौड़ी की recipe मैंने अपने channel पर पहले ही डाल रखी है, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें कि मैंने Pakodi Ki sabji कैसे बनाई है। अगर आपको recipe अच्छी लगे तो इसको like करें, अपने दोस्तों और फैमिली के साथ share करें। channel को subscribe करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए देख लेते हैं हमने इसको कैसे बनाया है। ये हमने पकौड़ियाँ बनाई है, दाल की पकौड़ियाँ। इसको एक साइड रख देंगे। इसकी सब्ज़ी बनाने की तैयारी करेंगे। तो एक कढ़ाई में मैंने एक चम्मच तेल डाल दिया है। गर्म होने के बाद में मैं इसमें डाल दूँगी जीरा। जीरा फ्राई होने के बाद में हम इसमें डाल देंगे दो टेबल स्पून प्याज का पेस्ट और इसको भून लेंगे करीब दो से तीन मिनट ताकि इसका कलर चेंज हो जाए। तो देखिए प्याज का कलर चेंज हो चुका है, इतना हमने इसको भून लिया है। अब हम इसमें डाल देंगे एक टेबल स्पून लहसुन और अदरक का पेस्ट और इसको भी एक से दो मिनट भून लेंगे ताकि इसका कच्चापन ख़त्म हो जाए। तो देखिए दो से तीन मिनट मैंने इसको भून लिया है, कितना इसका कलर चेंज हो चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे बेसिक मसाले। क्वार्टर टी स्पून डाल देंगे हल्दी पाउडर, एक चम्मच डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच डाल देंगे धनिया पाउडर। मसाले आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, टेस्ट के मुताबिक नमक भी डाल देंगे, मिला देंगे और तीन से चार मिनट हम इसको भून लेंगे। मीडियम फ्लेम पर मसालों को भूनेंगे। तो देखिए तीन से चार मिनट मैंने मसालों को मीडियम फ्लेम पर भून लिया है। अब हम इसमें डाल देंगे एक कप टमाटर की प्यूरी, मिला देंगे और टमाटर के साथ में मसाले को अच्छे से भून लेंगे। तो देखिए मसाला अच्छे से भुन चुका है, तेल भी सेपरेट हो चुका है। इतना ही हमको इसको भूनना है। अब हम इसमें डाल देंगे पानी। पानी में डाल दूँगी इसमें एक कप, मिला देंगे इसको और पानी में हम बॉईल आने देंगे। तो देखिए पानी में बॉईल आ चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे पकौड़ी जो हमने फ्राई करके रखी थी, मिला देंगे इसको और ढककर हम इसको करीब पाँच मिनट पकाएंगे ताकि जो हमारी पकौड़ी है वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो देखिए पाँच से सात मिनट मैंने इसको पका लिया है, पकौड़ी अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है। तो बस इसी तरीके से हमारी दाल की PakodiKiSabji बनके तैयार हो जाती है। अब हम इसमें डाल देंगे पिसा हुआ गरम मसाला, और साथ में डाल देंगे बारीक कटा हरा धनिया। गैस की फ्लेम हमने बंद कर दी है। मिला देंगे इनको और ये देखें सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है। इसको हम सर्व कर लेते हैं। इसको आप पराठे, चपाती या खाएं पूड़ी के साथ में, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो आप भी एक बार इस तरीके से PakodiKiSabji बनाकर देखें। अगर अच्छी लगे तो इसको like करें, अपने दोस्तों और फैमिली के साथ share करें। चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। हमारी वीडियो देखने का आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।